साथियों, आज भारत में कनेक्टिविटी से लेकर कम्युनिकेशन तक, कंपटीशन से लेकर के कन्वीनियंस तक, जीवन के हर पहलू को तकनीक से जोड़ने का प्रयास हो रहा है। तकनीक और मानवीय संवेदनाओं की शक्ति से ईज ऑफ लिविंग सुनिश्चित की जा रही है। हमारी व्यवस्थाएं तेजी से नए विश्व की जरूरतों के लिए तैयार हो रही है। सोलार पावर हो, बायोफ्यूल हो, इस पर आधुनिक व्यवस्थाओं को तैयार किया जा रहा है। देश में आज 21वीं सदी की आवश्यकताओं को देखते हुए नेक्स्ट जेनरेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर तैयार हो रहा है। हाईवे हो, रेलवे हो, एयरवे हो, वाटरवे हो, चौतरफा काम किया जा रहा है। हाल में आपने देखा किस प्रकार वाराणसी और कोलकाता के बीच वाटरवे की नई सुविधा कार्यरत हो गई। इसी तरह देश में बनी बिना इंजन ड्राइवर वाली ट्रेन, ट्रेन 18 और उसका ट्रायल तो आपके अखबारों में हेडलाइन में रहा है। हवाई सफर की तो स्थिति ये हो गई है कि आज एसी डिब्बों में चलने वाली यात्रियों से ज्यादा लोग अब हवाई जहाज में उड़ने लगे हैं। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि सरकार छोटे-छोटे शहरों को, टियर 2 सिटी, टियर 3 सिटीज को भी उड़ान योजना से जोड़ रही है। नए एयरपोर्ट और एयर रूट विकसित कर रही है। व्यवस्था में हर तरफ बदलाव कैसे आ रहा है, इसको समझना बहुत जरूरी है। एलपीजी सिलेंडर रिफिल के लिए पहले कई दिन लग जाते थे, अब सिर्फ एक दो दिन में ही मिलना शुरू हो गया। पहले इनकम टैक्स रिफंड मिलने में महीनों लग जाते थे, ये भी अब कुछ हफ्तों में होने लगा है। पासपोर्ट बनवाना भी पहले महीनों का काम था, अब वही काम एक दो हफ्ते में हो जाता है।
बिजली, पानी का कनेक्शन अब आसानी से मिलने लगा है। सरकार की अधिकतर सेवाएं अब ऑनलाइन है, मोबाइल फोन पर है। इसके पीछे की भावना एक ही है कि सामान्य जन को व्यवस्थाओं से उलझना न पड़े, जूझना पड़े न पड़े, कतारें न लगे, करप्शन की संभावनाएं कम हो और रोजमर्रा की परेशानी से मुक्ति मिले।